तो मैं हूं इसकॉन और आपको स्वागत करते हूं गाइस तो मैं लेकर आगे हूं कमाल की टेक्नलोजी अपडेट और बहुत सरे लीक तो गाइस वीडियो बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं नमबर 6 की बात करतो आज जो मैं यह रिपोर्ट सापको बताने वालों नमबर 6 की यह तोड़ा सा आने वाले फ्यूचर के लिए गाइस थोड़ा सा खत्रे की गंटी बनती जा रही है क्योंकि जो हमारे आने वाला फ्यूचर वो सुरच्छित नहीं होने वाला क्योंकि समुद सिटी के जो रिसर्चेस उन्होंने श्टडी की है कि जो सीले वाल है वो अगर बढ़ेगा तो क्या होगा उन्होंने बताया कि अगर वैस्टविक इस्तर पर कारवन उस सर्जन नहीं रुका तो समुद्री जलिस्तर साल 21 तक एक मीटर से अधिक और साल 2300 तक 5 मीटर तक बढ पाएगा जो कि यह नई श्टडी सामने आई है और उन्होंने यह भी का जो प्लास्टिक्स यूज और उसके कारण समुद्री में बहुत सारे ऐसे जो जीव है वो लुपत होते जा रहे हैं जो कि गाइस बात सही नहीं है पे आने वाला जो फ्यूचर उससे अगर हमें अच यह यूट एडिशन के साथ कंपनी ने इसे लांच किया था जो जो कि MIUI 12 का ये अपग्रेड वरजन जो कि MIUI 12 कस्टम रॉम है तो कंपनी के नया कस्टम रॉम है तो लेकिन अब कंपनी चाहती है कि इसे जो अभी चाइना ये मार्केट पर तो इसकी नहांटी वी चला रही जो बहुत सारी company ने भी confirm तो नहीं किया लेकिन company ने बहुत सारे ऐसे leaks दिखा चुकी है जो कि company अब finally 19 माई को launch करने वाली MIUI 12 को जिनने company ने बहुत सारे new custom ROM में company ने add किया है new new software, new animations और बहुत सारे कुछ MIUI 12 में आपको देखने को मिलने वाले है तो Xiaomi users के लिए एक खास बात है जो कि आपको globally market इंडिया में भी आपको देखने को मिलने वाला है MIUI 12 का latest version जो कि first में roll out होना start हो जाएंगे guys थोड़ा सा premium flexi phone में फिर second phone में आपको जब second जो company का roll out होगो उसमें आपको budget mid range phone भी उसमें company ने add कर दिया है तो guys अभी तक आपने हमारी MIUI 12 की उपर full video नहीं देखे तो i button पर click करके आप देख सकते हो number four की बात कर तो finally आज Indian market पे Realme अपने दो budget smart phone Realme Narzo 10 और Realme Narzo 10 को company ने finally Indian market पे launch कर दिया है और company ने इसे budget mid range phone की category में ध्यान में रखके काम के इन phone की उपर जो कि इनकी बहुत सारी डेटर्स थी launching वो बहुत ज़ादा पोश्ट्पेंड होती कोवी 19 के चलते लेकिन आज company ने finally इन phone को launch कर दिये तो guys आप इने बहुत जल्दी purchase कर पाऊगे Amazon और Flipkart से और Realme की official website से आप इन phone को order कर पाऊगे तो guys अभी तक इनकी unboxing नहीं देखे हो तो guys आपको YouTube पे बहुत सारी unboxing वीडियो देखने को मिल पाएगी तो जा कि आप बहुत सारी unboxing वीडियो देख सकते हो और इसका मैं आपको link description box पे दे दूँगा इन phones के unboxing का नमबर 3 की बात कर तो Xiaomi का sub-brand Redmi का guys budget mid-range phone Redmi 8 का upgrade variant Redmi 9 बहुत जल्दी आपको market पे देखने को मिलने वाला है तो guys आपको बता दो Redmi 9 Xiaomi का अंगलाई smartphone होने वाले जो की budget mid-range phone है और company निसे online spot किया जो की इसे listing के बाद से जल्द online इसे company launch करने वाली है गज़नों को बता दो Xiaomi अभी तब किसी भी इस से launching के दो date अभी confirm नहीं मता है लेकिन guys मता दो इसको पहले सबसे पहले 3C certification आपको database पर इसे company लिश्ट कर दिया है जो कि इसे Chinese market वे सबसे पहले company launch करेगी उसके बाद आपको Indian market पे देखने को मिल पाएग और जो इसका accepted rate बताया जा रहा है वो 8999 रुपए आपको इस phone का price होने वाला है guys number 2 की बात कर तो पिछले कुछ समय सही Apple के अंगले premium flexi phone iPhone 12 series के बारे में guys कुछ information सामने आ रहे हैं और इन information phone को design क्या मिलने वाला और उसके जो camera हैं उसे features में क्या upgrades की बाते सामने आ रहे है yes guys वहको बदा एपल की तरफ से बहुत सारी ऐसे लेक सामने आ चुकी है जो guys Apple iPhone 12 में आपको देखने को मिलने वाला है तो guys एक नया लिक सामने ये आया है कि guys आपको जो iPhone 12 Pro है guys उसमें एक camera में आपको guys कुछ upgrade देखने को मिलने वाले है वो upgrade यह है guys जो आपको camera होगा वो sensor shift technology का इस्तमाल करने वाले guys iPhone 12 Pro Max में जो guys बेहत quality से भर होगा आपका iPhone 12 Pro Max camera और guys मैं आपको बता दू आइफोन 12 Pro में आपको देखने को मिलने वाले 5G series phone जो कि सभी phone में आपको 5G का भी support होने वाला है और Apple के A14 Bionic chips process procedure भी देखने को मिलने वाले है और Apple ने कहा है guys कि हम जितने भी अपने साल में हर साल जो अपनी नई series को हम launch करते हैं उसी समय पे भाई guys यह सितंबर या October के मैंने वे company अपने नए premium phone को launch करने वाली है guys number one की बात कर तो जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आप सुनके guys हैरान हो जाओगे तो guys आपको बता तो दुनिया के सबसे उचे परवस सिखर Mount Everest पर 5G network पहुँच गया है और हिमाला की सबसे उचे सिखर पर Chinese mobile operator China mobile और Huawei ने मिलकर 5G tower को पिछले दिनों लगा दिया है इस tower पर लगाने से परवस जो रोही जो जाते हैं वो extreme condition में भी बहतर network activity मिल पाए उने और यहां लगाए गए tower में 1.7 GB per second तक की internet speed को वो use कर पाएंगे और China mobile ने इसे site को अपने दो महतपूर achievement की खूसी में लगाया है योगि China में सफल average mission के 60 सल और इस सिखर की जो उचाई के measurement के 45 सल पूरा होने पर इसे company ने डेवलप्ड किया है और इसे यह benefit मिलने वाला जो परवत रोही जाते हैं उन्हें अच्छी अच्छी connectivity मिल सके इतने उचे परवत पे और उन्हें कम से कम अपने घर वालों से वो connect हो सके इस network के थ्रू उन्होंने इस achievement की वज़े से इसे लगाया है और गाईस आपको बहुत जल्दी इंडियन मार्केट पे भी 5G सर्विस देखने को मिल पाएगी